ssc gd constable 2023 के सभी कैंडिडेट्स का एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम तीन टॉपिक्स के ऊपर बात करेंगे। आज हम बात करेंगे physical update, normalisation and final selection के ऊपर। सो सबसे पहले तो जितने भी कैंडिडेट्स हैं जिनका कल physical के लिए सिलेक्शन हुआ है, जिनका नाम लिस्ट के अंदर आया है, उनको हमारी तरफ से बहुत सारी बधाइयाँ। और जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका नाम नहीं आ पाया है, उनको मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमें आप पे विश्वास है। आप भी खुद पर विश्वास रखें कि आने वाली जितनी भी अपॉर्चुनिटी होंगी, जितने भी मौके होंगे, उन सब के अंदर आप सभी की भी गवर्नमेंट जॉब यहाँ पर लग जाएगी। सो अब यहाँ पर बात करते हैं आपकी physical date को लेकर कि क्या 15 तारीख को आपका physical कंडक्ट करवाया जाएगा या नहीं करवाया जाएगा। सो आप सभी ने कल वाली मेरी वीडियो देखी होगी जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि मेरी बात हुई है किसी सोर्स से और उन्होंने जो मुझे इन्फॉर्मेशन दी है वो मैंने आपको वहाँ पर कन्वे की थी। इससे पहले रिजल्ट को लेकर भी एक वीडियो मैंने बनाई थी जिसके अंदर मैंने आपको बता दिया था कि आपका जो रिजल्ट है वो 7 या 8 तारीख को आ जाएगा। तो आप में से बहुत सारे लोगों ने उसका विरोध किया था, लेकिन आपने देखा कि हमारी बात बिल्कुल स्टिक रही, वहां पर 8 तारीख को जो आपका रिजल्ट है वो वहां पर आ गया। सो ऐसी ही इंफॉर्मेशन आपको यहां पर मैं physical की भी दूंगा कि क्या कुछ चल रहा है। हमारा मेन मोटिव यही है कि जितनी हो सके सही खबर आप तक पहुंचाई जाए। बाकी खबरें हैं सोर्स से मिलती हैं, कई बार अप डाउन भी वहां पर हो जाता है। सो अगर हम बात करें physical को लेकर, तो कल जो मैंने आपको बताया था कि बताया जा रहा है कि अभी जो डिपार्टमेंट है, जैसे जो physical कंडक्ट करवाएंगे, उनको सिर्फ ये बताया गया है कि 15 अप्रैल से, ठीक है, 15 अप्रैल से आपके जो physical है वो स्टार्ट होने वाले हैं। लेकिन उसके बाद के जो फर्दर नोटिस होते हैं, जैसे ड्यूटी हो गया या फिर कौन कौन सा क्या क्या काम करेगा और क्या क्या चीज़ें करनी है, वो वाला नोटिस वहाँ पर जो है वो अभी कोई डिपार्टमेंटल नोटिस वगैरह उनके पास नहीं आया था। बस यही था कि 15 तारीख से आपके जो फिजिकल्स हैं वो तैयार का जो हो सकते हैं और उसके लिए आप अपने जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं, जो भी आपको करनी है वहाँ पर तैयारियाँ, वो सारी आप अपनी तैयारियाँ रखो। सो अभी तक वही चल रहा था। सो आज हमने दोबारा बात की है तो उनसे हमें ये इन्फॉर्मेशन मिली है कि इन डिपार्टमेंट ही हमारे पास नोटिस तो नहीं आया है, लेकिन इन डिपार्टमेंट जो है वो हलचल यहाँ पर तेज हो गई है। अब जो है कहा जा रहा है कि फटाफट आप सारी चीज़ें तैयारी करो, नोटिस वगैरह अगर हो सकता है कि आपको जो है हमें आज या कल में देखने को भी मिल जाए physical से लेकर। लेकिन इन डिपार्टमेंट जो आपस में जो ऑर्डर्स वगैरह दिए जाते हैं, जो वर्बली जो आपको मौखिक जो आपसे कहा जाता है कि ऐसे करो ऐसे करो, वो वाली हलचलें यहाँ पर तेज यहाँ पर कर दी गई है। सो यहाँ पर इन सारी खबरों से यही समझ में आता है कि 15 तारीख से, 15 अप्रैल से, ठीक है, आपका जो physical है वो कंडक्ट यहाँ पर करवाया जा सकता है भाई, ठीक है, क्योंकि जैसी खबर हमें मिली है कि हलचल तेज हो गई है डिपार्टमेंट के अंदर, आपस में ऑफिसर्स एक दूसरे को ऑर्डर दे रहे हैं कि लिखित ऑर्डर अभी नहीं आया है बट मौखिक ऑर्डर जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। तो यहाँ से लगता है कि 15 अप्रैल तक आपका जो है जो physical है वो कंडक्ट करवाया जा सकता है। दूसरा यहाँ पर उनकी तरफ से ये भी है कि जब तक हमारे पास लिखित नोटिस नहीं आ जाता है तब तक हम इन डिपार्टमेंट की तैयारियां अपनी चला रहे हैं अपनी, जैसे कि आपका ग्राउंड को ठीक करना, आपके जो टेंट वगैरह लगाने हैं, चेयर्स वगैरह का अरेंजमेंट, इस तरह के अरेंजमेंट सब भाई हम कर रहे हैं वहाँ पर सारी चीज़ें। बट जब हमारा पूरा, जब हमारे पास लिखित नोटिस आ जाएगा उसके बाद वहाँ पर जो ड्यूटीज़ वगैरह हैं वो वहाँ पर कर दी जाएंगी डिस्ट्रीब्यूट की किसको क्या क्या ड्यूटीज़ यहाँ पर दी जाएंगी। बट अभी जो सारा प्रोसेस तैयारी करने का है उसके अंदर हमें ऑर्डर मिल चुके हैं कि आप जो तैयारियां है वो यहाँ पर आप जारी रखो और सारी चीज़ें यहाँ पर मेंटेन करो। सो यहाँ से एक नज़र से तो ये भी लगता है कि 15 अप्रैल जो है यहाँ पर आपका जो physical है वो कंडक्ट करवा दिया जाएगा। बट अगर उनके पास डिपार्टमेंटल नोटिस नहीं आता है, जिसके बारे में उन्होंने कहा है कि कल तक कि कल तक जो है हमें पता लग जाएगा कि हमारे पास नोटिस आया है या नहीं आया है। सो कल यहाँ पर वो हमें बता देंगे कि उनके पास नोटिस आया है या नहीं आया है। अगर कल नोटिस आया होगा तो 15 तारीख पे आपकी मोहर लग जाएगी। अगर कल भी नोटिस नहीं आया होगा उनके पास, सो यहाँ पर जो आपके physical है वो मोस्ट प्रोबेबली 20 से 25 अप्रैल के आसपास, ठीक है, 20 से 25 अप्रैल के पास शिफ्ट भी हो सकते हैं। बट सारी चीज़ डिपेंड करेंगी कि उनके पास नोटिस आता है डिपार्टमेंटल या नहीं आता है। और अगर उनके पास डिपार्टमेंटल नोटिस यहाँ पर कल आ जाता है तो कल ही आपको आपके जो admit card है, ठीक है, कल ही जो आपके admit card है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। सो दोनों चीज़ें वहाँ पर साथ होंगी, आपके admit card and notice जो है वो सारे साथ ही डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। सो कल तक आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि आपका physical 15 से होगा या नहीं होगा। बट अभी तक जो सिचुएशन लग रही है, जिस प्रकार की हलचल तेज हो रही है, उनसे यही पता लग रहा है कि 15 तारीख को ही आपको मैदान पर उतारा जाएगा। 15 तारीख से ही शायद आपके physical यहाँ पर स्टार्ट कर दिए जाए। बट ओवरऑल जो भी चीज़ें होंगी वो कल क्लियर होंगी कि कल आपका नोटिस आता है नहीं आता है, या admit card आते हैं या नहीं आते हैं। सो कल यहाँ पर आपको सारी चीज़ें क्लियर कर दी जाएंगी, ठीक है। चलिए इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ normalisation की, normalisation पहले जितने भी बच्चे वो अपनी तैयारी जरूर रखना, इस भ्रम में मत रहना कि आपके physical 15 से नहीं हो सकते हैं, ठीक है। सो आपके पास जो भी 5-7 दिन का समय है उसको आप सदुपयोग करो, ठीक है, और अच्छे से अपने physical की यहाँ पर आप तैयारी करो, जितना बेस्ट कर सकते हो उतना। अगर मैं normalisation की यहाँ पर बात करता हूँ तो बहुत सारे बच्चों को डाउट है कि normalisation में नंबर बढ़े हैं या घटे घटे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि बच्चों के नंबर यहाँ पर बढ़े हैं मोस्टली जितने भी हमारी बात हुई है। और यहाँ पर 14 से लेकर 15 से लेकर 16 नंबर, 17 नंबर तक का भी बेनिफिट यहाँ पर बच्चों को मिला है। ये जितने भी बच्चों को हम जानते हैं उनसे हमें अपडेट मिली है, सर हमारे 14 नंबर बढ़ गए, 15 नंबर बढ़ गए, 16 नंबर बढ़ गए, 17 नंबर तक लास्ट मुझे पता लगा है। एक बच्चे हैं जिनके यहाँ पर आप सोचो 104 नंबर है, उनके यहाँ पर 15 नंबर बढ़ा है, ठीक है, 119 नंबर उसका लगभग लगभग कट जो है यहाँ पर पहुंच गया। तो इसी वजह से जो आपकी cut off है वो यहाँ पर हाई बढ़ी गई है, क्योंकि जो normalisation है उसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट यहाँ पर बच्चों को दिया गया है, ठीक है। अब बात करते हैं नॉर्मलाइज मार्क्स कब तक देखने को मिलेंगे। सो आपको ये छब्बीस सत्ताईस के आसपास शायद आपके जो मार्क्स हैं, फाइनल मार्क्स जो हैं वो आपको यहाँ पर आपके शो हो जाएंगे कि आपका फाइनल स्कोर यहाँ पर क्या है, ठीक है। सो आप तब तक अपने फाइनल स्कोर है वो वहाँ पर आप चेक कर लोगे, शायद छब्बीस तेईस को आपके जो है मार्क्स वहाँ पर आउट कर दिए जाएंगे। इसके बाद अगर मैं फाइनल सिलेक्शन को लेकर बात करूँ तो जितने भी यहाँ पर अब कट ऑफ है, जैसे कि मैं अगर यूपी राजस्थान की बात करता हूँ 121 के करीब जैसे आप देखोगे जो 121 भी आपकी कट ऑफ गई है, ठीक है। सो 121 कट ऑफ जाना अपने आप में बहुत हाई कट ऑफ है। और दूसरा यहाँ पर एक सबसे बड़ा रीज़न क्या है कि Physical इस बार बच्चे बहुत कम पास कर पाएंगे, क्योंकि Physical को कम पास इसलिए करेंगे क्योंकि यहाँ पर टाइम कम मिला है रिजल्ट लेट की वजह से, और इसी वजह से जो ये कट ऑफ यहाँ पर बढ़ गई है Physical की, अब फाइनल कट ऑफ में उम्मीद है हमें कि आपकी कट ऑफ इतनी ना बढ़े, सिर्फ दो से चार नंबर ही आपके ऊपर जाए या छः नंबर तक ऊपर जाए, इससे ज़्यादा आपकी जो कट ऑफ है वो ज़्यादा हाई ना जाए यहाँ पर, क्योंकि जितना भी जो सिलेक्शन रेशियो है वो यहाँ पर डाउन आ जाएगा और आप ये चीज़ खुद देख लेंगे। हालांकि जो कट ऑफ रही है इस बार की, इस बार की वो अनएक्सपेक्टेड रही है, इतनी वैकेंसीज आई होने के बाद भी, इतना सब कुछ होने के बाद भी कट ऑफ काफ़ी हाई रही है, ठीक है। किसी ने भी एक्सपेक्ट इतना नहीं किया था। हमने खैर जो फर्स्ट वाली बताई थी उसके अंदर जो हमारी रेंज थी वो थी 104 से 110 के बीच में, फिर वैकेंसी बढ़ने से हमारी रेंज होगी 102 से 108 के बीच में, ठीक है। हमने ये कहा था इधर से माइनस दो कर लेना, इधर से माइनस प्लस दो कर लेना, मतलब आठ की दस या दो से इधर और घटा सकते हो, छः भी आप यहाँ पर कर सकते हो। बट हमारा जो आइडिया था वो इतना ही था कि आठ या दस तक ही जा सकती है आपकी कट ऑफ, ठीक है। बट इससे भी बहुत ज़्यादा हाई चली गई है और इसकी सारी जिम्मेवारी हम अपने ऊपर लेते हैं कि हमारे जो आइडिया है वो यहाँ पर हवा हो गए हैं, ठीक है। सो इतना ही कर सकते हैं आप सभी के लिए कि भाई गलत रहेगी हमारे आइडिया यहाँ पर, ठीक है। लेकिन हमने अनुमान जो लगाया था वो लगभग जो मैंने था आपके सामने 110 और 108 की रेंज आप मेरी चेक कर सकते हो। जो लोग आपको 90 बता रहे थे उस रेंज में भी यहाँ पर मैं 102 से 108 के बीच में टका हुआ था, बीच में अड़ा हुआ था कि भाई इतनी आपकी जा सकती है, ठीक है। सो कहीं ना कहीं आइडिया था, पर इतना भी आइडिया नहीं था कि वो टू की लाइन को भी क्रॉस कर जाएगी, 221 तक चली जाएगी, ठीक है। चलिए अब आप जितना भी सिलेक्शन हुआ है अभी वो Physical की तैयारी कीजिए, 15 तारीख से शायद आपको करवा दिया जाए, कल आपकी सारी चीज़ क्लियर हो जाएंगी और जो भी Physical क्लियर कर लेगा उसका फाइनल सिलेक्शन यहाँ पर होना ही होना है, लिख कर ले लो, क्योंकि इस बार का जो फाइनल आप देखोगे जब Physical के बाद जो बच्चे सिलेक्शन लिस्ट आएगी उसके अंदर आपको खुद दिख जाएगा कि कितना परसेंट यहाँ पर रेशियो रहा है। मुश्किल से आपका 20 से 22 परसेंट रेशियो ही यहाँ पर रहने वाला है, ठीक है। सो जितना आपको मेडिकल के लिए करेंगे उससे लगभग लगभग बच्चे पास होंगे और उसी के अकॉर्डिंग ही आपकी जो कट ऑफ है वो यहाँ पर इंक्रीज होगी। सो जो भी Physical निकाल सकता है वो फाइनल में भी अपना नाम जो है देख सकता है। सो यहाँ पर Physical की आप अच्छे से तैयारी करो, ठीक है। सो बस यही कुछ अपडेट्स थे आपके लिए, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, नमस्कार।